दोस्तों काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है बी सी बोर्ड के द्वारा, बी सी बोर्ड के द्वारा, B C E C board के द्वारा फाइनली जो है I T I C eight का एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो है शुरू हो चुका है। तो ये नोटिस जारी किया गया है बी सी के द्वारा। तो पहले आप नोटिफिकेशन को आप ध्यान से पढ़ लें कि आपका आ, कब कब डेट तक आपका रजिस्ट्रेशन चलेगा और कब आ, कब आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, कब आपका काउंसलिंग होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन। तो यहाँ से आप बी सी बोर्ड के वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ से फोर्थ नंबर में I T I C eight का ये important notice regarding fill up online application form I T I C eight दो चौबीस, इस यहाँ से क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको नोटिस खुल कर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से नोटिस खुल कर आ जाएगा। तो ये नोटिस जारी किया गया बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा ये नोटिस जारी किया गया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। तो अपना एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन जो है इस वेबसाइट से अपना कर पाएंगे। इस वेबसाइट से अपना ऑनलाइन आवेदन को कर पाएंगे B E C E board dot Bihar dot G O V dot in इस वेबसाइट से अपना ऑनलाइन आवेदन को कर पाएंगे अपना एडमिशन के लिए I T I C eight दो हज़ार चौबीस में। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये वेबसाइट रखा गया है आपका ऑनलाइन करने के लिए I T I C eight दो हज़ार चौबीस का ये वेबसाइट है। आपका ऑनलाइन आवेदन करने के लिए वेबसाइट रखा गया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और और आपका जो है ऑनलाइन आवेदन जो है छः स्टेप में आपका ऑनलाइन आवेदन होगा। तो छः स्टेप में मतलब कि आपका छः स्टेप में आपका फॉर्म फिल होगा एडमिशन के लिए। ऑनलाइन आवेदन जो है छः स्टेप में ऑनलाइन होगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं स्टेप वन में आपका पहले आपका रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे, उसके बाद अपना अपना स्टेप थ्री में अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है स्टेप थ्री में। और स्टेप फोर में एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन को फिर यहाँ से फिल करना है, एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन को फिल करना है। उसके बाद स्टेप फाइव में आपका प्रीव्यू और your application मतलब कि आगे फॉर्म बढ़ेगा। उसके बाद आपका अपना स्टेप सिक्स में आपका पेमेंट ऑफ एग्जामिनेशन फी अपना पेमेंट को करना है, पेमेंट को करना है। उसके बाद आपका रिसिप्ट निकल कर आ जाएगा। तो ऐसे में आप आ, पूछेंगे कि कि कैटेगरी वाइज कैटेगरी कितना एग्जामिनेशन फी रखा गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये बी बी सेक्शन में। तो यहाँ से आप देख सकते हैं उपरोक्त विधियों से परीक्षा शुल्क का भुगतान संबंधित आवश्यक विवरण निम्नवत है। यहाँ से आप देख सकते हैं जो अभ्यर्थी समान पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग से आते हैं, मतलब कि general, E B C, B C, तो उनके लिए साढ़े सात सौ रुपया का चार्ज रखा गया है, साढ़े सात सौ रुपया का एग्जामिनेशन फी रखा गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। और और जो एस सी एस टी से आते हैं, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से, तो उनके लिए सौ रुपया का एग्जामिनेशन फी रखा गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। और जो विकलांग है उनके लिए चार साढ़े चार सौ तीस रुपया का एग्जामिनेशन फी रखा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। और और आपका जो है डेट आप ध्यान से देख लें कि आपका डेट कब से कब तक आपका रहेगा आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोज का। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे I T I I T I C A T दो हज़ार चौबीस के संबंधित महत्वपूर्ण तिथियां यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद यहाँ से फर्स्ट में यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्टिंग डेट, मतलब कि आज से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्टिंग डेट हो चुका है। और और यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोजिंग डेट जो आपका रखा गया है पाँच पाँच दो हज़ार चौबीस तक आपका रजिस्ट्रेशन होगा। उसके बाद आपका last date of payment through net banking, debit card, credit card, U P I after submission of the online application form registration candidate, मतलब कि आपका जो लास्ट डेट पेमेंट का रखा गया है छः पाँच दो हज़ार चौबीस तक ग्यारह उनसठ पी एम तक, मतलब कि आपका बारह बजे तक ग्यारह छः पाँच दो हज़ार चौबीस तक आपका पेमेंट का लास्ट पेमेंट का डेट रखा गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। और आप अगर आपका फॉर्म फिल करते समय आपका कोई भी डिटेल गलती हो गया हो गया होगा तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आपका करेक्शन डेट भी आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं करेक्शन डेट जो है आपका online editing of application form का आठ पाँच दो हज़ार चौबीस से आपका ग्यारह पाँच दो हज़ार चौबीस तक अपना करेक्शन को आप कर पाएंगे। जो भी आपका आपका करेक्शन करना होगा तो आठ पाँच दो हज़ार चौबीस से ग्यारह पाँच दो हज़ार चौबीस तक अपना कर पाएंगे। तो यहाँ से आप ये तो uploading of online admit card, जो आपका एडमिट कार्ड अपलोड होगा अट्ठाईस पाँच दो हज़ार चौबीस से आपका एडमिट कार्ड अपलोड होगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। और प्रपोज डेट ऑफ एग्जामिनेशन नौ छः दो हज़ार चौबीस रखा गया है। तो आपको ये पूरा डिटेल आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। तो आपका फर्स्ट स्टेप जो है एडमिशन के लिए ऑनलाइन होगा, उसके बाद आपका एग्जामिनेशन, उसके बाद आपका एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड आने के बाद आपका एग्जामिनेशन होगा। एग्जामिनेशन होने के बाद आपका एक रैंक कार्ड जारी किया जाएगा। तो रैंक कार्ड जारी करने के बाद रैंक कार्ड के अनुसार आपका काउंसलिंग होगा। काउंसलिंग काउंसलिंग होगा तो उसमें आपका जो भी कॉलेज होगा तो अपना कॉलेज में चूज होकर आपका एडमिशन कराना कर, एडमिशन कराना पड़ेगा। तो ये आ,
वैसे में अगर आप कमेंट करेंगे तो हम डिटेल वीडियो बना देंगे कि किस तरह से आप अपना online I T I C eight का कर पाएंगे। तो तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही आपको अपडेट मिलते रहे I T I C eight से जुड़ी, तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वहाँ हमारा व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना ना भूलें, क्योंकि अभी I T I C eight से जुड़ी बहुत सारे अपडेट अभी बाकी है, जैसे कि आपका एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड आएगा उसके बाद का काउंसलिंग होगा। तो ऐसे में अभी बहुत सारा अपडेट अभी बाकी है, तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ऐसे ही आपको हम अपडेट देते रहेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।